हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को Jadavpur University की डिटेल में प्लेसमेंट्स बताऊंगा। बीटेक के सभी ब्रांचेस का average package, median package, highest package, कितने स्टूडेंट्स प्लेस्ड हुए और कितने एलिजिबल थे, प्लेसमेंट रेट का क्या रहा, ब्रांच वाइज बताऊंगा सब कुछ। और लास्ट कुछ ईयर से कंपैरिजन भी करेंगे 2023 बैच का। और यहाँ पर देख सकते हो जो हाईएस्ट पैकेज है वो 85 लैक्स पर एनम का है। डिटेल में हम जानेंगे और इस वीडियो को देखने के बाद आपको कोई और वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। लेटेस्ट प्लेसमेंट्स हैं और 100% सारी चीजें बता दूंगा इस वीडियो के अंदर। सो, इस यार कॉलेज के बारे में क्या ही बात करें, one of the best engineering colleges में से आता है। university है वैसे, इसमें और भी अदर कोर्सेज हैं जैसा कि देख सकते हो, बट यहाँ पर हम स्पेशली बीटेक के लिए बात कर रहे हैं। 1955 में स्टैब्लिश हुआ, बहुत पुराना है। और सबसे बड़ी बात यह है इस कॉलेज का जो मेन पॉइंट ये है कि इस कॉलेज की फीस बहुत ज़्यादा कम है, सबसे ज़्यादा कम है इंडिया के अंदर बीटेक के लिए। सो वीडियो स्टार्ट करते हैं। बाय the way ये मेरी ईयर की फर्स्ट वीडियो है, आज फर्स्ट ऑफ जनवरी है 2024, तो हैप्पी न्यू ईयर आप सभी को मेरी तरफ से। सो ब्रांच वाइज करने से पहले कुछ हाईलाइट्स बता देता हूँ, रिपोर्ट्स बता देता हूँ ओवरऑल बीटेक की। तो देखो नंबर ऑफ ऑफर्स जो आए हैं 2023 में बीटेक में वो 1200 आए हैं। लास्ट ईयर ऐसा कोई डेटा इन्होंने नहीं दिखाया है। नंबर ऑफ स्टूडेंट्स कितने प्लेस्ड हुए हैं बीटेक में, तो 1000 से ज़्यादा हुए हैं। लास्ट ईयर ऐसा कोई डेटा नहीं था। और वहीं हाईएस्ट पैकेज की बात करें इस साल 2023 में 85 लैक्स पर एनम का गया है, जो कि बहुत ज़्यादा अच्छा है। और लास्ट ईयर 2022 में 1.8 करोड़ का था। तो ऐसा नहीं है कि सिर्फ एक ही साल इसकी अच्छी प्लेसमेंट्स हुई हैं, हमेशा से इसकी प्लेसमेंट्स काफ़ी अच्छी रही हैं। ये हमारे टॉप रिक्रूटर्स हैं 2023 के लिए और ये 2022 के लिए। अब यहाँ पर जो है ना सैलरी रेंजेस देखो एक बार कितनी कमाल की हैं। 45 लाख से लेके 80 लाख में देखो 35 ऑफर्स आए हैं इतने सैलरी रेंजेस में बीटेक के अंदर। और 35 लाख से 45 लाख के बीच में 100 से भी ज़्यादा ऑफर्स आए हैं, बहुत ज़्यादा अच्छा है ये। अब जो है फाइनली हम लोग ब्रांच वाइज करते हैं। तो सबसे पहली जो हमारी ब्रांच है वो है मैकेनिकल। इसके अंदर एलिजिबल स्टूडेंट्स की बात करें कितने स्टूडेंट्स एलिजिबल थे, तो 124 स्टूडेंट्स एलिजिबल है मैकेनिकल में, 119 स्टूडेंट्स प्लेस्ड हैं उसके अंदर। तो देखो बैच भी बहुत बड़ा है और प्लेसमेंट रेट भी कमाल का है, 95.97%। मीडियम पैकेज की बात करें 7.5 लैक्स पर एनम का है, हाईएस्ट यहाँ 22.75 का है। और यहाँ पर तो जो एवरेज पैकेज है मैकेनिकल का, बीटेक मैकेनिकल, वो 7.66 लाख पर एनम का है। सो ये जो कॉलेज है ना यार, इसको आप university है, इसमें बहुत सारे वैसे कोर्सेज हैं, इसको आप एनआईटी से भी कंपेयर कर सकते हो। यहाँ पे सिविल की प्लेसमेंट्स देखते हैं, 123 स्टूडेंट्स एलिजिबल हैं, जिनमें से 118 स्टूडेंट्स प्लेस्ड हुए हैं। प्लेसमेंट रेट सिविल का भी कमाल का है, 95 से भी ऊपर है। और इसके मीडियन पैकेज की बात करें सिविल, बीटेक सिविल की 6.5 लाख पर एनम है और हाईएस्ट पैकेज 16.5 लाख पर एनम का है। एवरेज पैकेज यहाँ 6.9 लाख पर एनम का है। इसका एडमिशन प्रोसेस थोड़ा अलग है, अगर आपको जानना है डिटेल में तो कमेंट कर देना, मैं वीडियो लेकर आ जाऊंगा। अब जो है यहाँ पर बीटेक इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग की प्लेसमेंट्स देखते हैं। यहाँ पर 121 स्टूडेंट्स एलिजिबल है, उनमें से 111 प्लेस्ड हैं, 91.744%। और वहीं यहाँ पर मीडियन पैकेज की बात करें इलेक्ट्रिकल की तो वो 9.08 लैक्स पर एनम का है, मैक्सिमम पैकेज 46.38 का है और एवरेज पैकेज यहाँ 12.21 लैक्स पर एनम का है। लास्ट कुछ दिन पहले मैं मैंने वीजेटीआई मुंबई की प्लेसमेंट्स करी थी, बहुत ही ज़्यादा अच्छा कॉलेज है वो भी और उसकी भी फीस काफ़ी कम है। बट उसका जो मैंने बताया था वीडियो के अंदर कि एनआईटी से कंपेयर करूंगा, लास्ट में करना भूल गया। तो देखो वीजेटीआई मुंबई जो है ना, अगर हम एनआईटी से कंपेयर करें तो उसको हम एनआईटी रायपुर इससे कंपेयर कर सकते हैं, एनआईटी सूरत से कर सकते हैं, मतलब कोई डिसेंट एनआईटी के लेवल का है वो कॉलेज। वैसे ही ये भी डिसेंट एनआईटी के लेवल का कॉलेज है। अब यहाँ पर केमिकल इंजीनियरिंग की बात करते हैं, 109 स्टूडेंट्स एलिजिबल हैं, उनमें से 101 स्टूडेंट्स प्लेस्ड हैं। देखो यार इसका भी एकदम कमाल का है, 92.66%। मीडियन पैकेज यहाँ 7.5 का है, मैक्सिमम 22.75 का है, एवरेज यहाँ 7.87 का है। देखो अब आप बोलोगे कि यार ये कॉलेजेस की मैंने इतनी तारीफ करी, वीजेटीआई हो गया या फिर Jadavpur, और इसको मैं डिसेंट एनआईटी से कंपेयर कर रहा हूँ। तो देखो कोई अगर नॉर्मल कॉलेज है ना जो IIT, NIT, triple IT, GFTI category में नहीं आता और अगर वो एनआईटी से के लेवल में आ रहा है तो समझ जाओ वो कॉलेज बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। नेक्स्ट यहाँ पर जो ब्रांच है वो है बीटेक इन IT. देखो यहाँ पर IT भी है, 81 स्टूडेंट्स एलिजिबल हैं, 77 प्लेस्ड है, 95.06%। मीडियन पैकेज यहाँ 17.79 का है, मैक्सिमम 46.38 का है और एवरेज पैकेज यहाँ 20.77 का है। मतलब यार इसको भी अगर हम कंपेयर करें तो उसी लेवल पर आता है, बहुत ही ज़्यादा अच्छा है ये। खुद आप प्लेसमेंट्स देखो। फाइनली यहाँ पर कंप्यूटर साइंस की प्लेसमेंट्स देखते हैं। वैसे और भी ब्रांचेज हैं आगे, उनकी भी देख लेना। 79 स्टूडेंट्स यहाँ पर एलिजिबल हैं और उनमें से देखो 71 स्टूडेंट्स प्लेस्ड हो चुके हैं, 89.87। देखो इसका बैच भी थोड़ा कम है और अदर ब्रांचेस के अकॉर्डिंग इसका परसेंटेज भी कम है, बट बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, थोड़ा बहुत डिफरेंस आता है। बट पैकेज देखो, मीडियन पैकेज 17.98 और वहीं बात करें मैक्सिमम 46.38 का और एवरेज 21.6 लाख पर एनम का है। नेक्स्ट ये जो ब्रांच है वो है electronics and telecommunication engineering. 77 students eligible हैं, उनमें से 71 प्लेस्ड हैं, 92.21%। मीडियन पैकेज 17, मैक्सिमम 46.38, एवरेज 19। यार अगर हम एनआईटी से अगर देखें इसकी टॉप ब्रांचेस तो एनआईटी, इवन एनआईटी भोपाल जैसा प्लेसमेंट है इसके टॉप ब्रांचेस का, एनआईटी कैलिकट जैसा। और इंपॉर्टेंट चीज़ ये भी है कि देखो कि इतनी इंपॉर्टेंट वीडियो आपको ढूंढने से भी नहीं मिलेगी और ऐसी वीडियो सिर्फ मैं ही लेके आता हूँ, डेली लेके आता हूँ, चाहे न्यू ईयर हो गया या फिर कोई भी फेस्टिवल हो गया, मैं डेली वीडियोस लाता हूँ। तो सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन प्रेस कर देना। नेक्स्ट यहाँ पर है फार्मास्यूटिकल, 69 स्टूडेंट्स यहाँ पर एलिजिबल है और इसके अंदर आप प्लेसमेंट रेट थोड़ी कम है, मतलब ज़्यादा ही कम है, 19 स्टूडेंट्स ही प्लेस्ड हुए हैं, 27.5%।
बट ये जो ब्रांच है ये आईआईटी बीएचयू में भी है, बट वहाँ पे प्लेसमेंट्स काफ़ी अच्छी हैं क्योंकि यार obviously one of the best है वो आईआईटीज में से है। यहाँ पे इसका मीडियन पैक देखो सैलरी पैकेज भी कम है, मीडियन 3.6 है, मैक्सिमम 7.7 है और एवरेज 4.03 लैक्स पर एनम का है। सो नेक्स्ट हमारी जो ब्रांच है वो है इंस्ट्रूमेंटेशन एंड इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग। काफ़ी कमाल की प्लेसमेंट्स है वैसे इसकी भी, क्योंकि one of the best branch है ये। 53 स्टूडेंट्स यहाँ पर एलिजिबल हैं और उनमें से 53 स्टूडेंट्स प्लेस्ड हो चुके हैं 55 में से 95.36%। मीडियन पैकेज 14 लाख का है, मैक्सिमम पैकेज 46.38 का है और एवरेज पैकेज यहाँ 15.6 लाख पर एनम का है। मीडियन पैकेज जो होता है वो ज़्यादा क्लैरिफाई करता है, मतलब वो एवरेज पैकेज से ज़्यादा बेटर थिंग है कॉलेज का लेवल पता करने के लिए। और मीडियन पैकेज यूजुअली जो है ना एवरेज पैकेज से थोड़ा कम ही होता है, मोस्टली 100% नहीं। देखो यहाँ पर नेक्स्ट जो ये जो ब्रांच है वो है पावर इंजीनियरिंग और इस कॉलेज में बहुत सारी ब्रांचेज हैं, तो यार देखो बहुत पुराना है इसीलिए 36 यहाँ पर स्टूडेंट्स एलिजिबल हैं, उनमें से 34 प्लेस्ड हैं, ये भी काफ़ी अच्छा है। 94.44% स्टूडेंट्स प्लेस्ड हैं। मीडियन पैकेज 7 लाख का है, मैक्सिमम 46.38 का है, एवरेज 8.16 लाख पर एनम का है। नेक्स्ट जो ब्रांच है वो है मेटलर्जिकल इंजीनियरिंग। इसके अंदर देखो 35 स्टूडेंट्स एलिजिबल हैं, उनमें से 33 स्टूडेंट्स प्लेस्ड हैं। हम कैलकुलेट करें तो 94.29% स्टूडेंट्स प्लेस्ड हैं। मीडियन पैकेज 7.7 लाख का है, मैक्सिमम 20 लाख का है, एवरेज 8.62 लाख पर एनम का है। सो, यहाँ पर जो नेक्स्ट ब्रांच है वो है कंस्ट्रक्शन इंजीनियरिंग। देखो कितनी सारी ब्रांचेज है, 30 स्टूडेंट्स यहाँ एलिजिबल हैं, 29 प्लेस्ड हैं, 96.67% स्टूडेंट्स प्लेस्ड हैं। मीडियन पैकेज 5.75 का है, मैक्सिमम 15.5 का है, एवरेज 6.21 लैक्स पर एनम का है। नेक्स्ट जो यहाँ पर ब्रांच है वो है food technology and biochemical engineering. 24 students यहाँ पर एलिजिबल हैं, 20 स्टूडेंट्स प्लेस्ड हैं। कैलकुलेट करने पर 83.33% स्टूडेंट्स प्लेस्ड हो जाते हैं। मीडियन पैकेज यहाँ 5 लाख का है, मैक्सिमम 13.66 का है और जो एवरेज पैकेज है इस ब्रांच का वो 5.88 लैक्स पर एनम का है। और जो नेक्स्ट ब्रांच है वो है प्रिंटिंग इंजीनियरिंग। यहाँ पर 17 स्टूडेंट्स एलिजिबल हैं, 13 स्टूडेंट्स उनमें से प्लेस्ड हैं। कैलकुलेट करने पर 76.46% स्टूडेंट्स प्लेस्ड होते हैं। मीडियन पैकेज यहाँ 4 लाख का है, मैक्सिमम 7.7 का है एंड एवरेज 4.5 का है। ये खराब नहीं है यार। ये देखो यार अदर ब्रांचेस से इसका कंपैरिजन कर लो दूसरे कॉलेज से। अब यहाँ पर देखो पिछले 3 साल का ईयर जो है उसको कंपैरिजन करते हैं तो यहाँ पर 2023 का 83 लाख का हाईएस्ट पैकेज है जो कि अभी बताया मैंने ऊपर, और 2022 में 1.8 करोड़ का था ये भी बताया था, और 2021 में 58 लैक्स का था। नंबर ऑफ ऑफर्स की बात करें तो इस साल 1200 है, लास्ट ईयर नहीं था, मैंने जैसा कि दिखा दिया आपको। और बात करें 2021 में तो 750 से ज़्यादा थे। देखो ईयर बाय ईयर बैचेस भी बड़े होते जाते हैं। कितने स्टूडेंट्स प्लेस्ड हुए हैं तो यहाँ पर 1000 था, मैंने स्टार्टिंग में बताया, बट यहाँ पे थोड़ा सा गलत लिख गया है, 100 प्लस है, वो एक्चुअली में 1000 प्लस है।
और और 2021 में 620 प्लस थे और 2022 में ऐसा कोई डेटा नहीं है। और वहीं टॉप रिक्रूटर्स की बात करें, देखो एक और चीज़, जो 85 लाख का हाईएस्ट पैकेज स्टार्टिंग में बताया था वो किसी भी ब्रांचेस में इन्होंने नहीं बताया कौन से ब्रांचेस का है, तो I don't think ये ऑन ऑन कैंपस है या फिर किसी दूसरे कोर्स का है, क्योंकि बहुत सारे कोर्सेज हैं, ऐसा इन्होंने कुछ बताया नहीं है। बट ये जो प्लेसमेंट्स मैंने बताई है हंड्रेड परसेंट करेक्ट है, क्योंकि आपको पता है मैं कैसी डेटा लेके आता हूँ, ऑफिशियल होते हैं सब कुछ, कोई भी गलत डेटा मैं लेके नहीं आता। पिछले तीन साल से वीडियो ला रहा हूँ। ये टॉप रिक्रूटर्स देख लो, सो देखो गूगल है, माइक्रोसॉफ्ट है और सारी फेमस और बड़ी बड़ी कंपनीज हैं यहाँ पर। और वहीं एलुमनाई नेटवर्क की बात करें तो देख सकते हो कौन से ऑर्गेनाइजेशन में कितने एलुमनाई हैं, यहाँ पर अच्छे से स्टॉप करके देख सकते हो, काफ़ी ज़्यादा है। अब क्या ही बात करें, आई देखो आई I T Kharagpur भी है, वैसे और भी अदर बड़ी बड़ी कंपनीज हैं यहाँ पर। One of the best engineering colleges में से आता है ये वेस्ट बंगाल के। सो यार यहाँ पे हमारी वीडियो कंप्लीट हो जाती है। ये मेरी इस साल की पहली वीडियो है, तो यार ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को प्यार दो और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन प्रेस कर देना, क्योंकि ऐसी इंपॉर्टेंट वीडियोस मैं डेली लेके आता हूँ, तो कोई इंपॉर्टेंट वीडियो मिस ना करो इसीलिए। और कुछ भी पूछना या बताना हो कमेंट्स में पूछ सकते हो, या फिर इंस्टाग्राम पर भी। मेरी इंस्टाग्राम आईडी की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगी, मेरी पर्सनल आईडी है। बाकी मिलते हैं कल की एक और ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियो में।